के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में CRUDEOIL में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। ये वीकली एनालिसिस रहेगा, यहाँ पे कोई भी इंट्राडे का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ। डेली आपको 2 से लेकर 3 लेवल्स आपको वहाँ पे नॉन स्टॉप मिलती है। सबसे पहले यहाँ पे आपको बात करूँगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने में किसी को कोई भी इशू आ रहा है तो आप मुझे 9797773219 इसके ऊपर व्हाट्सअप भी कर सकते हो। काफ़ी लोग यहाँ पे डॉलर में ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं, लेकिन काफ़ी लोगों को इसके बारे में बेसिक आइडिया नहीं है। डॉलर में ट्रेड करने के लिए ओनली 1000 रुपये से भी आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो यहाँ पे क्रूड WTI crude oil में। ओके, तो यहाँ पे आपको ट्रेडिंग करने के लिए one of the best broker है जिसमें आप ट्रस्ट कर सकते हो। इंस्टेंट विड्रॉल है, डिपॉजिट का भी बहुत सिंपल तरीका है। उसको यूज करने के लिए आपको यहाँ पे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके थ्रू आप डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिए या आप मुझे व्हाट्सअप नंबर कर लीजिए, या आपको टेलीग्राम पे एक नोटिफिकेशन जरूर मैं डेली अपडेट भेजता रहता हूँ किस तरीके से डेली आपको ओपन करना है, जो फ्रेश लोग ऐड होते हैं उसके लिए भी। तो ज़रूर आप टेलीग्राम चैनल के थ्रू भी यहाँ पे डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। लाइव मार्केट की बात करेंगे, लाइव ट्रेडिंग सेशन का जो क्लोजिंग हुआ है वहाँ पे 2% की ज़बरदस्त गिरावट आपको डॉलर इंडेक्स में देखने को मिल चुका है। और बात करेंगे लगभग लगभग $70 के आसपास ट्रेडिंग हो रहा है। बात करेंगे हाईएस्ट टॉप की, तो हाईएस्ट टॉप से देखोगे तो लगभग लगभग काफ़ी नीचे ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। सबसे टॉप की बात करेंगे तो $125 के आसपास इसने हाई किया था, उसके कंपेयर देखोगे तो अभी भी ये डाउन ट्रेंड है, काफ़ी दिन से डाउन ट्रेंड में ट्रेडिंग कर रहा है। जहाँ तक बात होगी तो यहाँ से टॉप से देखोगे तो लगभग लगभग यहाँ पे हाईएस्ट टॉप से देखोगे तो आज के डेट में देखोगे तो आधे मतलब 50% करेक्शन के आसपास ट्रेडिंग हो रहा है। तो ये कमोडिटी यहाँ पे 50% से ज़्यादा गिरती है तो मेरे हिसाब से यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी बनती है। आपका लंबा व्यू है, डॉलर में ट्रेड कर रहे हो तो कम से कम 5-6 महीने का व्यू है, तो आप बिल्कुल यहाँ पे इस लेवल पे बाइंग की पोजीशन ज़रूर बना सकते हो। काफ़ी दिन से एक रेंज के अंदर ट्रेडिंग कर रहा है तो आप कोई लोग यहाँ पे ब्रेकआउट के ऊपर काम करना चाहते हैं तो आप ब्रेकआउट के ऊपर भी काम कर सकते हो। लास्ट वाले काफ़ी वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि यहाँ पे 64 से लेकर 64 के रेंज में आता है तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती है और यहाँ पे $75 तक आप पोजीशन होल्ड कर सकते हो। हो सके किसी ने यहाँ पे बाई किया होगा तो $10 की आपको एक रैली ज़बरदस्त देखने को मिल चुकी है। तो इस लेवल पे हम क्या कर सकते हैं, क्या हम यहाँ पे फ्रेश की बाई की पोजीशन बना सकते हैं क्या? तो बिल्कुल यहाँ पे आप बाई की पोजीशन बना सकते हो $72 के ऊपर सस्टेन करता है तो। अगेन यहाँ पे अपसाइड थोड़ा सा जाने दीजिए, थोड़ा सा रिकवरी होने दीजिए। काफ़ी दिन से देखो कि तो एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है तो आप $72 के ऊपर बाई की पोजीशन बनाइए और $80 तक के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। अगेन एक नया लो बनता है तो वहाँ पे एक पोजीशन जरूर ऐड कर सकते हो। तो नया लो कहाँ पे बनेगा, एक 62 से लेकर $61 के बीच में एक नया लो बन सकता है, अभी बना नहीं है।
आपको बाय करना है फर्स्ट बाइंग तो आपको 72 के ऊपर एक फर्स्ट बाइंग और नीचे यहाँ पे 62 के आसपास नेक्स्ट बाइंग, मतलब $10 का डिफरेंस रहेगा। दोनों बाइंग होने के बाद आपके लिए जो शॉर्ट टर्म में टारगेट रहेंगे वो $80 तक रहेंगे। क्या हम इस लेवल पे फ्रेश सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या? देखो 70 के नीचे मंडे के ट्रेडिंग सेशन में ओपनिंग होता है और कम से कम 30 मिनट तक वहाँ पे नीचे सस्टेन करता है $70 के नीचे, तो आप बिल्कुल सेल की पोजीशन बना सकते हो। छोटा सा स्टॉप लॉस $2 का स्टॉप लॉस लगा दीजिए, 72 का स्टॉप लॉस लगा दीजिए और टारगेट यहाँ पे आपको 64 तक भी देखने को मिलेगा। बात करेंगे यहाँ पे stop loss, without stop loss से आपको ट्रेड नहीं लेना है, प्रॉपर स्टॉप लॉस लेते हुए यहाँ पे सेल की पोजीशन होल्ड कर सकते हो और फ्रेश सेल की भी पोजीशन बना सकते हो। जो ऑलरेडी सेल पे है बिल्कुल होल्ड करिए with the stop loss of 72.50। जब तक 72.50 के ऊपर जाता नहीं है तब तक जो आपकी सेल की पोजीशन है वो ये एग्जिट नहीं करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो ऑलरेडी बाय पे बैठे उनको क्या करके चलना चाहिए, इस लेवल पे कोई भी बाय की पोजीशन मत बनाइए। बाय की पोजीशन 72 के ऊपर बनाइए या डाउन साइड में आपको 62 के आसपास आता है तो वहाँ पे आपको एक बाय की पोजीशन CRUDEOIL में यहाँ पे बना सकते हो। ये जो एनालिसिस बता रहा हूँ टेक्निकल बेस के ऊपर बता रहा हूँ, यहाँ पे कोई भी न्यूज़ का एनालिसिस नहीं बता रहा हूँ। जो भी एनालिसिस रहेगा लॉन्ग टर्म होल्डिंग के लिए और शॉर्ट टर्म होल्डिंग के लिए ये एनालिसिस रहेगा। बात करेंगे MCX market में, तो MCX market में भी अच्छी खासी गिरावट आपको यहाँ पे भी देखने को मिल चुकी है। बात करेंगे सपोर्ट रेजिस्टेंस की, तो काफ़ी दिन से यहाँ पे भी आपको डाउन ट्रेंड नज़र आ रहा है। लेटेस्ट सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हो लगभग लगभग 6800 के आसपास बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। यहाँ पे देख लीजिए 1 2 3 4 5 6 7 7 टाइम ऐसे हुआ है जो 6800 को रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट नहीं कर रहा है। इस लेवल के जब भी पास आसपास जाता है तो आपको एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है CRUDEOIL में। और डाउन साइड की बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो इस रेंज के अंदर काफ़ी दिन से ट्रेडिंग करते हुए देखने को मिल रहा है। 5900 का रेंज से लेके 5700 के रेंज में, मतलब इसी 200 पॉइंट के बीच में काफ़ी दिन से आपको ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। तो बात करेंगे क्या हम इस लेवल पे फ्रेश बाई की पोजीशन बना सकते हैं क्या? बिल्कुल आप 5900 5900 के ऊपर बाई की पोजीशन बना सकते हो। इसके ऊपर सस्टेन होना जरूरी है, तभी आपको बाई की पोजीशन बनाना है, क्योंकि 3 दिन से एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। तो हो सके मंडे के ट्रेडिंग सेशन में भी आपको और 100 पॉइंट गिरावट देखने को मिल जाए। तो आपको बाई की पोजीशन कब बनाना है, 5900 के ऊपर बाई की पोजीशन, और यहाँ पे अगेन यहाँ से बाई की पोजीशन बनने के बाद मार्केट डाउन साइड आता है तो नेक्स्ट बाइंग आपको बनाना है 5500 के आसपास। तो दोनों बाइंग होने के बाद आपके लिए जो शॉर्ट ड्यूरेशन पे जो टारगेट रहेंगे वो 6400 तक रहेंगे। अगेन आपको 6400 तक CRUDEOIL अपसाइड जाते हुए देखने को मिलेगा। लेकिन जब यहाँ पे 5900 के ऊपर सस्टेन करेगा तभी आपको रैली आपको देखने को मिलेगा। तब तक आप वेट एंड वॉच कर लीजिए, ना आपको फ्रेश बाय की पोजीशन बनाना है ना पोजीशन यहाँ पे ऐड करना है। तो ये रहेगा आने वाले दिनों में बाई साइड के लिए एनालिसिस। अभी बात करेंगे सेल साइड के लिए। काफ़ी लोग सेल साइड में भी बैठे होंगे, उनको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, बिल्कुल पोजीशन होल्ड करिए विद the target of 5600। आपको आने वाले दिनों में 5600 आते हुए देखने को मिलेगा, लेकिन ध्यान में रखिए अपसाइड का जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 5950 का रहेगा। 5950 के स्टॉप लॉस के साथ आप यहाँ पे सेल के ऊपर बने रहिए। आप प्रॉपर स्टॉप लॉस मेंटेन करते हुए सेल की पोजीशन बनाइए, क्योंकि जिस तरीके का यहाँ पे मूवमेंट आता है किसी भी दिन 200 से लेके 300 पॉइंट की रैली कभी भी ये देता है तो बहुत ज़्यादा नुकसान आपको देखने को मिलेगा। उसकी वजह से प्रॉपर आपको होल्डिंग बेस्ड ट्रेड लेते हो तो प्रॉपर स्टॉप लॉस लेते हुए ट्रेड लीजिए। और इस लेवल पे आपको सेल की भी पोजीशन बनाते हो, इन the case आप फ्रेश सेल की पोजीशन बनाते हो तो यहाँ पे आपको 5900 का प्रॉपर स्टॉप लॉस यहाँ पे प्लेस करते हुए सेल साइड में आपको 5600 तक टारगेट के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में CRUDEOIL MCX में। और साथ में साथ साथ मैंने यहाँ पे डॉलर्स का भी एनालिसिस बताया। डॉलर में आप बिल्कुल विदाउट एक्सपायरी से ट्रेड ले सकते हो, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म में आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो। फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।